आप दीख रही है दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार विजवर्गी बोले कॉंग्रेस का हाल महिशा सूर जैसा होगा भासकर की सवाल पर कहा उनके नेता शक्ती से लड़ने की बात करते हैं चिनवाड़ प्रवास पर आये नगरी आवास एवं विकास मंत्री के लाश विजवर्गी ने कहा प्रगति की दोड़ में चिनवाड़ पीछे चूटा हुआ है तो कि यहां से सांसित कभी वे मोदी समर्थक नहीं रहे विजवर्गी से पूछा पहले के चुनाओ और इस चुनाओ में क्या आंतर देखते हैं जवाब में मंत्री ने कहा है इस चुनाओ में मुझे मोदी के आंधी रिखाई दे रही है इस बार चिनवाड़ा की जनता ने तै कर लिया है कि पीम मोदी से कंदे से कंदा मिला कर चिनवाड़ा के विकास कराएंगे कॉंग्रिस का अरोपे की भाजपा विश्वास खो चुकी है इसलिए कॉंग्रिस नेताओं का सहारा ले रही है इस सवार के जवाब में विजवर्गी ने कहा कॉंग्रिस के परमाड की भाजपा कोई आवशकता नहीं है पहले वो अपना दल समभा ले अपने नेता को समभा अब उनके नेता शक्ति से लड़ने की बात करते हैं, महिशा सुर्ष शक्ति से लड़ा था, उसका क्या हाल हुआ, शायद कॉंग्रिस का इसी बार यही हाल होने वाला है, हम चिंदवाड़ा में 5 लाग से जादा वोर्ट से जीतेंगे, विजबर्गी महा कॉशल क्लेस्टर प समापन हुआ था, इस मौके पर मुंबई के शिवाजी पार्क में आई-णडिया गडबंधन की रैली आयजित की गए, रैली में गराहूल गादी ने कहा हिंदू धर में शक्ति शब्द होता है, हम शक्ति से लड़ रहे हैं, अब सवाल उठता है कि वो शक्ति क्या है, जैस शक्ति मानता है, उस शक्ति की विनाश को एलान कर दिया है, अगर शक्ति विनाश का उनका एलान है, तो शक्ति उपासना का मेरी भी, मेरा भी एलान है, कई राजनितिक जानकार कहते रहते हैं कि नारी शक्ति मोधी की साइलेंट वोटर है, लिकिन मेरे देश की नारी शक्त वाड़ा से होगी चिनवाड़ा भाजपा की जीत में रोड़ा नहीं है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें